हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? I hope आप सभी अच्छे हैं। मैं आरोही आप सभी का दिल से welcome करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सभी सेफ़ होंगे, पॉजिटिव होंगे। डिवाइन फेमिनिन एंड मैस्कुलिन, आज की जो चैनलिंग है मेजर चैनलिंग है और ये चैनलिंग Divine Masculine के लिए लेके आई हूँ। और डिवाइन फेमिनिन के लिए भी जो मैसेज होंगे वो मैं बीच में आपको बताती रहूँगी। तो सबसे पहले मैं divine feminine I mean masculine के बारे में बात करूँगी। तो डिवाइन मैस्कुलिन की लाइफ में कुछ ऐसे चांसेस चल रहे हैं और और उनसे वो फेस भी कर रहे हैं और कुछ रिलीज़ कर चुके हैं, ठीक है। यहाँ तीन कंडीशन है, कुछ चल रहे हैं, कुछ फेस कर रहे हैं और कुछ रिलीज़ कर चुके हैं। तो अपने अपने अकॉर्डिंग के थ्रू देख लीजिएगा, जहाँ यहाँ जो मैस्कुलिन एनर्जी है। तो आपकी लाइफ में क्या है कि कुछ ऐसे रिलेशनशिप्स लौट के आए हैं जो मैंने जैसे थंबनेल में डाला है कि कोई लौट के आया है, तो ये जो लौट के आए हैं ये वो है या तो किसी का बचपन का जो होता है ना, किट्टी किट्टी छोटे छोटे बच्चे खेल खेलते थे, या छोटे टाइम का जो लव होता है जो एक टाइम में बिछड़ गया, मतलब लव भी नहीं, एक अट्रैक्शन समझो, ठीक है, या फिर कोई पास्ट लाइफ का कोई एक्स लौटे हैं और इनकी जो एंट्री हुई है मैस्कुलिन की लाइफ में ज़बरदस्त हुई है। क्यों हुई है? क्योंकि डिवाइन की जो एक तरह से इंटेंशन जो थी इन लोगों को डिवाइन मैस्कुलिन की लाइफ में लेने लेके आने का, वो इसलिए है क्योंकि डिवाइन मैस्कुलिन की मेजर अवेकनिंग लगवाना और एक भयंकर वाला ट्रिगर देना। समझ रहे हैं आप कि डिवाइन मैस्कुलिन की लाइफ में ये लोग आए हैं, कुछ लोगों की लाइफ में वो ट्रिगर मिल चुका है और कुछ लोगों को मिल सकता है या मिलने वाला होगा, ठीक है। थोड़ा आगे पीछे हो सकती है एनर्जी है, मुझे नहीं पता किस तरह से कैसे होगा, ठीक है। मैं बता रही हूँ यहाँ पे या तो घट चुकी है या घटने वाली है, ये कंडीशन इस तरह से है, ठीक है। अब यहाँ पे ये बात नहीं है कि ये कुछ लोगों के लिए मतलब अ, प्यार ही नहीं है, कोई एक्स ही नहीं है, कोई ऐसा इंसान भी है जो फ्रेंड हो सकता है, या बहुत टाइम पहले वो चीट करके चला गया, या फिर बहुत टाइम पहले आप बिछड़ गए और उनसे फिर आज आपको मिलते हैं ना कि बचपन से या फिर आज बारह तेरह साल बाद आप मिले हो और उसके बाद भी आपको एक हर्टिंग पॉइंट मिला है, ठीक है। उनका दिल तोड़ने वाला मोमेंट जो उन्होंने किया वो किया है आ, उन लोगों ने, ठीक है। तो अवेकनिंग, मेजर अवेकनिंग मैस्कुलिन की हुई है और इस तरह से लाइट एक्टिवेट हुई है कि डिवाइन की जो पूरे होश व हवास थे वो सारे जागृत हो गए हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है कि उड़ गए हैं, बल्कि जागृत हो गए हैं, एक्टिवेट हो गए हैं, राइट। तो यहाँ पे मैं एक बात और कहना चाहूँगी कि जो डिवाइन मैस्कुलिन है उनकी जो लाइट है वो इस तरह से एक्टिवेट हो रही है। ऐसा नहीं है कि आप आप बोलोगे मैम कि वो तो मेडिटेशन भी नहीं कर रहे हैं, कुछ इनर वर्क भी नहीं करते हैं, फिर उनके साथ ऐसे कैसे? वो उनके साथ इसलिए है क्योंकि जो हमारी फैमिली है वो इमोशनली बहुत लॉस जा रही है या लो जा रही है, ठीक है। वो अपने आप को लो एनर्जी में रखती हैं और जो हमारी मैस्कुलिन एनर्जी होती है वो प्रैक्टिकल होती है, ठीक है। जो कुछ हो रहा होता है उसे वो साइड में रख देती है, फ़िलहाल उस टाइम उस टाइम को एंजॉय कर रही होती है जिस टाइम में वो है। और यही कारण है कि डिवाइन मैस्कुलिन को इनर वर्क करने की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि वो प्रेजेंट टाइम में मौजूद होते हैं, वो पास्ट में नहीं घूमते। और हमारी जो फेमिनिन है वो हमेशा इमोशंस इमोशंस में घिरी हुई रहती है और वो हमेशा अपने इमोशंस के चक्कर में आके फंस के रह जाती है, ठीक है। तो इस वजह से डिवाइन के आई मीन डिवाइन फेमिनिन के लिए बोला जाता है कि इनर वर्क करो, इनर वर्क करो, क्योंकि उनको वहाँ से खींचा जाता है जहाँ वो अपने आप को फंसा के रखती हैं, जिस इमोशंस में दबा के रखती हैं या फियर्स में रहती हैं, डाउट में रहती हैं, उनसे उनको निकालने के लिए इनर वर्क की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो मैस्कुलिन जो एनर्जी है उनको ज़रूरत नहीं है और मैस्कुलिन की लाइफ में एक एक्टिवेट हुई है एनर्जी। और एक बात जो मैं कहना चाहती हूँ ये है कि आज का जो ड्रीम है, ठीक है, मैं आज का ड्रीम आपको शेयर करने वाली हूँ। हालांकि मैं इसे शेयर नहीं करती, बट इसमें मुझे ये मैसेज मिला था कि मुझे ये चैनलिंग में बताना है, ठीक है। तो आपको पता होगा मैंने कभी अपने ड्रीम ज़्यादा शेयर नहीं किए यहाँ पे, लेकिन आज की जो चैनलिंग है उसमें मुझे मतलब ड्रीम में बताया गया कि इसे तुम्हें चैनलिंग में बताना है। तो सबसे पहले मैं बताने वाली हूँ जो आ, मैंने ड्रीम देखा वो ये था कि आ, मैं अपने पार्टनर के साथ में हूँ, ठीक है। वो शिव के रूप में है, आ, मतलब ऐसा फील हो रहा है, ठीक है। ऐसा नहीं कि उन्होंने वही वेश वेशभूषा धारण कर रखी है, ऐसा कुछ नहीं था, सिर्फ एक मतलब अंदर से थॉट आ रहा था, ठीक है। तो वो शिव के रूप में है और मैं भी हूँ, ठीक है। लेकिन मैंने अभी अपना कोई रूप नहीं देखा, तो मैं साथ में थी और एक बहुत ओल्ड जगह थी, मतलब बहुत पुरानी, जैसे बोलो पुराने टाइप की जगह हो, और एक बहुत बड़ी मतलब एक ऐसा क्या बोलूँ, एक बहुत ऊंचाई पे जैसे कोई महल टाइप का या गुम्बद टाइप का या फिर जो होते हैं ना चोटी होती है, बहुत ऊंची चोटी होती है, इस टाइप्स की कोई जगह थी, बहुत पुरानी थी, I don't know वो क्या था, लेकिन उसके ऊपर एक तिलिस्म चमक रहा था, ठीक है। एक लाइटिंग हो रही थी, कोई कोई चीज़ थी या कोई गोल या लॉन्ग टाइप में चीज़ थी, और वो और वो उस चोटी से मतलब ऊपर थी, ऐसा नहीं कि उसके ऊपर रखी थी, नहीं, उसके ऊपर थी और उसके ऊपर वो गोल गोल घूम रही थी और उसमें बहुत ज़्यादा लाइटिंग हो रही थी, मतलब प्रकाश चमक रहा था। तो वो मुझे बताते हैं कि मुझे इसको लेके लेने जाना है, ठीक है।
मैंने कहा क्या है ये? तो वो बोला कि ये मुझे लेना है क्योंकि ये ज़रूरत है सबके लिए। तो मैं बोलती हूँ, और वहाँ पे कुछ लोगों के साथ में प्रॉब्लम्स भी चल रही थी, जैसे कि एक एक हम डर के मारे जैसे होता है ना कि किसी चीज़ का खौफ था उधर। तो मैं बोलती हूँ कि आप ऐसा करो, आप रुको, मैं लेके आती हूँ, ठीक है, आप यहाँ इन सबको देखो, मैं लेके आती हूँ। तो मैं उसको लेने गई हूँ, तो जैसे जैसे मैं आगे बढ़ रही हूँ, मैंने उस तिलिस्म को हाथ लगाया है और मैंने उसे ले लिया है। फिर मैंने पाया है कि मैं एक फेमिनिन एनर्जी में आई हूँ, यानी कि दुर्गा के रूप में। हालांकि मेरी इमेज वही है, लेकिन मैं कैसे देख रही हूँ, मैं खुद को डिफाइन करके देख रही हूँ कि जो मेरा रूप है कहीं पे छोटी बच्ची के रूप में किसी की हेल्प कर रहा है, यानी कि मैं ऊपर से ही देख रही हूँ अपने आप को, और नीचे मैं अपने का काफ़ी अवतार देख रही हूँ कि आ, कहीं पे मैं किसी की हेल्प कर रही हूँ, कहीं पे शेर घूम रहा है, कहीं पे मैं बड़े बड़े रूप में हूँ, कहीं पे मतलब मैं इसी रूप में हूँ, ठीक है। इस तरह से मैंने अपने आप को देखा है। तो यहाँ पे मैंने जितना इसे डिकोड कर पाई हूँ, बाकी आप अपने अकॉर्डिंग देख सकते हैं किस किस तरह से डिकोड कर सकते हैं, तो आप कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं जितना डिकोड कर पाई हूँ वो इतना कर पाई हूँ कि जो मेरी काउंटर पार्ट सोल है वो मेरी फेमिनिन एनर्जी है, ठीक है, और मैं एक मैस्कुलिन एनर्जी हूँ। तो मेरी फेमिनिन को वो काम करना था, यानी लाइट के साथ में एक्टिवेट होना था और उसे अलाइन होना था, ठीक है। तो वो हुई नहीं और उसका काम मैंने ले लिया, यानी कि मैस्कुलिन ने ले लिया, ठीक है। तो मैंने वो काम, वो वो पावर अपने हाथ में ले ली है, आई I mean mean, ले ली थी, ठीक है, और उसकी हेल्प मैंने की है। तो एक बैलेंसिंग क्रिएट हो गया, और बैलेंसिंग क्रिएट होने के बाद मतलब दोनों ही एक हो गए। समझ में आ रहा है आपको? फेमिनिन एंड मैस्कुलिन दोनों एक हो गए, क्योंकि मैंने अपने रूप, अपने आप को फेमिनिन साइड में भी देखा और मैस्कुलिन साइड में भी देखा। It means कि यूनियन हो गया, यानी कि इक्वलिटी हो गई। तो अब इसका कारण ये है कि ये काम हमारे मैस्कुलिन करने वाले हैं। अब आप बोलोगे मैम कैसे करोगे, वो तो मेडिटेशन भी नहीं करते। वो एग्जैक्टली मैं यही करने वाले हैं, क्योंकि जो फेमिनिन ऐसा नहीं है सभी के लिए है ये, क्योंकि कुछ फेमिनिन जो हैं बहुत अच्छे से काम कर रही हैं, अपने आप को फोकस रख रही हैं, डिवाइन के साथ अटैच हैं और अपने आप को अलाइन कर रही हैं और बैलेंस के साथ साथ अपने आप को एक हाई वाइब्रेशन के साथ में रख रही हैं, ठीक है। तो मैं सबको सबके लिए नहीं कहूँगी, लेकिन कुछ जो फेमिनिन है जो नहीं कर पाती हैं, कहीं ना कहीं वो आज भी अपने आप को डिप्रेशन में रखती हैं या फिर ओवर थिंकिंग करती हैं या इल्यूज़न में कहीं ना कहीं वो एक दो दिन के बाद में फिर से उस चीज़ में आ जाती हैं, ठीक है। तो वो जो डिस्ट्रैक्शन उनकी एनर्जी में होता है और उस वजह से वो टूट जाता है, यानी कि कभी वो हाई कभी वो लो लो में चली जाती हैं।
तो हमारे जो मैस्कुलिन है, यानी कि मेरा सीधा सिंपल सा कहने का मतलब है, जितना मैं इसे डिकोड कर पाई हूँ, बाकी आप अपने तरीके से देख सकते हैं क्योंकि ये कलेक्टिव है। तो मुझे बताया गया क्या बताया गया था लास्ट में कि ये कुछ और भी चीज़ें थी, बट मुझे मैं भूल गई हूँ, मुझे याद नहीं आ रहा, ठीक है। लेकिन अगर याद आया तो फिर मैं चैनलिंग में मतलब किसी में बता दूँगी, लेकिन मुझे ये बोला गया था कि आपको चैनलिंग में बताना है, तो मैं आपको ये चीज़ बताई है। और इसको जितना मैंने डिकोड किया वो इतना ही कर पाई हूँ कि मैस्कुलिन जो है अब वो रोल प्ले करने वाले हैं अपना, और जि, जितना जितनी जो जो मैस्कुलिन है, ठीक है, जितने जो मैस्कुलिन जो फंसे हुए हैं या थ्री डी लाइफ में या उलझे हुए हैं, उन सब की अवेकनिंग जिस तरह से लगी है, आप देख पा रहे होंगे अपने अपने स्तर पे, अपने अपने लेवल पे कि मैस्कुलिन जो है, कुछ मैस्कुलिन बहुत परेशान हैं, कुछ बहुत खुश हैं, ठीक है। आपको लग रहा होगा कि वो बहुत खुश है, नहीं मैम ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है, कुछ के ऐसे होंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। अब आपको समझ में आएगा कि अवेकनिंग कैसी लगी है, ठीक है। लेकिन जिन लोगों ने झेला है इस चीज़ को, जो झेल रहे हैं इतने टाइम से, उनकी लाइफ में उनको एक ऐसा तिलिस्म या एक ऐसी एनर्जी प्रोवाइड हो रही है, दोनों को हो रही है, कलेक्टिव हो रही है, यानी फेमिनिन एंड मैस्कुलिन को। लेकिन यहाँ पे फिर फ़र्क इतना है कि जो अपना अपने आप को अलाइनमेंट्स अलाइनमेंट के साथ रख पा रहा है, ठीक है, बैलेंस के साथ रख पा रहा है। ऐसा नहीं है कि आप रो नहीं रहे हैं, पर्जिंग नहीं हो रही है, अटेंशन नहीं हो रही है, आपने ये सब छोड़ दिया है, नहीं, ये सब भी आप कर ही रहे हैं, लेकिन इन सब के साथ में आपको एक डील करने का तरीका है। जैसे कि आपको ट्रिगर मिला, आप परेशान हुए, आपको किसी ने कुछ बोला, या आपको अंदर से वो आ, अंदर से वो एक बैराग वाली एनर्जी उत्पन्न हुई, तो लेकिन आप हैं कि आपको एक अंधेरे में छोड़ दिया गया है, ठीक है, लेकिन आप उस अंधेरे को चीर कर आगे बढ़ रहे हैं। आप उसमें ऐसा नहीं है कि अब उसमें थम गए, मतलब कि पहले क्या था कि आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा था, चीज़ें क्लियर नहीं हो रही थी, एक दूर दूर तक धुआं था जिसमें आपको कुछ साफ दिखाई नहीं दे रहा था, लेकिन अब आपके साथ क्लियरिटी है। अब आपको जैसे जैसे आप एक एक स्टेप आगे बढ़ रहे हैं, धीरे धीरे आपको आंसर्स मिल रहे हैं। लेकिन जो लोग रुक गए हैं, जो लोग थम गए हैं, जो, जो लोगों को हार मान ली है, वो उन लोगों को कोई रास्ते नज़र नहीं आ रहे हैं, वो इल्यूज़न में ज़्यादा से ज़्यादा उलझ रहे हैं। और जो अपने आप को अलाइनमेंट के साथ में रख रहे हैं या फिर मेडिटेशन कर रहे हैं या मदर अर्थ के साथ कनेक्टेड रख रहे हैं, उनको एक के बाद एक के बाद उनको क्लियरिटी मिल रही है, ठीक है। अब मैं फेमिनिन की बात करूं तो फेमिनिन की जो एनर्जी है अभी भी कहीं ना कहीं आप लो में हैं। ऐसा नहीं है कि सभी हैं, फिर मैं वही कह रही हूँ क्योंकि कलेक्टिव है, यहाँ पे बहुत कुछ के साथ में डिफरेंट है और कुछ के साथ में और डिफरेंट है, ठीक है। तो ये जो मैंने बताया था स्टार्टिंग में कि कोई लौट के आया है, ये फेमिनिन के साथ भी हो सकता है, ठीक है। आपको उसने बहुत भयंकर वाला ट्रिगर दिया है, आपकी पर्जिंग हुई है, जो आपके अंदर था वो बाहर निकला है और फिर आपने एक लर्निंग की है और उसके बाद में आपको एक नया और देखने को मिलेगा, ठीक है। यानी कि ये जो मैंने आपको बताया था डबल सेवन का जो पोर्टल है, ये पूरी तरह से अवेकनिंग का और मेजर अवेकनिंग का है, मास्टर अवेकनिंग का है, ठीक है। और एक गुड न्यूज़ जो मैं आपको देने वाली हूँ वो ये है कि फेमिनिन रेडी हो जाओ, सच में जि, जितना कह रही हूँ मेरी बातों को फॉलो कर लो, अपने आप को इतना आई I mean mean, इतना बैलेंस रखो, इतना हायर रखो, अपनी फियर, अपना स्ट्रेस, अपना टेंशन सब कुछ रिलीज़ करो। ऐसे नहीं कि हाँ चलो छोड़ दिया और वापस फिर आ गए, नहीं, उस पर अच्छे से बहुत बारीकी से उस पर काम करो। क्यों? उसका कारण ये है क्योंकि आने वाले टाइम में, यानी कि जो आपका काम चल रहा है डिवाइन का, वो ये है कि फेमिनिन एंड मैस्कुलिन को इस तरह से मांजना, जैसे हम किसी बर्तन को साफ़ करते हैं ना, एकदम कोई ऐसा पीतल का बर्तन होता है, किसका होता है, पीतल या तांबे का, जिसे हम घिस घिस के उस, उस पर पता नहीं क्या क्या रगड़ रगड़ के उसे चमका देते हैं, ठीक है। उस तरह से मैस्कुलिन और फेमिनिन को चमकाया जा रहा है। आपकी सारे अंदर की जो नेगेटिविटी है, जो थॉट है, जो भी चीज़ है आपके अंदर, उन सबको निकाल के आपको एक डिवाइन में कन्वर्ट करने के लिए रेडी किया जा रहा है, ठीक है। आपके अंदर जो विकार हैं, जो खराबियां हैं, जो कमियां हैं, ठीक है, उन सबको एक समझ के साथ में समझना। एक तो होता है कि किसी चीज़ को छोड़ देना किसी के कहने पे, और एक होता है कि अपने आप से छूट जाना। आपने छोड़ा नहीं है, बस छूट गई, यानी कि आपको उस चीज़ के बारे में समझ में आया और वो चीज़ छूट गई। तो इस तरह से डिवाइन की जो इंटरवेंशन शुरू होने वाली है, यानी डिवाइन का ही ऑर्डर है, ये डिवाइन का एक तरह से इंटरफेयर है सबकी लाइफ में और डिवाइन ही ये सब कर रहे हैं। तो इस टाइम जो भी चीज़ आपकी लाइफ में हो रही है बहुत बारीकी से, बहुत क्लियरिटी के साथ देखिए, क्योंकि आपकी लाइफ बदलने वाली है। आप एकदम जो लोग इस चीज़ पे समझ रहे हैं, जो आगे बढ़ रहे हैं, अपना काम कर रहे हैं, उनको एक तरह से वो आसमान मिलने वाला है, उनके पंखों को वो उड़ान मिलने वाली है और आपको आपके हक का आसमान या आपके हक का वो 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 जगह मिलने वाली है जहाँ तुम सुकून से उड़ सको, सुकून से आगे बढ़ सको, ठीक है। तो अपने आप को डरना नहीं है, अपने आप को डराना नहीं है। डिवाइन आपकी एक तरह से सफाई कर रहा है, आपके भीतर की सफाई कर रहा है और उसे दिल से अपनाना चाहिए। आपको अपनी मेडिटेशन में जाइए, अपने आप को बैलेंस कीजिए और अपने आप को जितना हो सके हायर एनर्जी में रखिए। I hope आप ये सब कर पाओ। प्लीज़ आप फेमिनिन बिल्कुल भी इमोशंस में नहीं जाइएगा और इमोशंस को गोली मार दो, क्योंकि इस टाइम इमोशंस काम नहीं आ रहे हैं। क्योंकि आपके इमोशंस, ऐसा नहीं है इमोशंस अच्छे नहीं होते, अच्छे होते हैं, डेफिनेटली अच्छे होते हैं, लेकिन वो इमोशंस ख़राब होते हैं जो हम पास्ट को खींच करके इस टाइम अपने पल को ख़राब कर रहे होते हैं। तो वो करना गलत बात है। अपने इमोशंस को अपने डिवाइन के साथ कनेक्ट करो, अपने साथ कनेक्ट करो, अपनी हायर सेल्फ के साथ कनेक्ट करो, ताकि आपको वो इंट्यूशन, वो गट फीलिंग, वो आपकी जो थर्ड आई है वो ओपन हो, आपका हार्ट चक्र ओपन हो और आप एक अलाइनमेंट के साथ में डिवाइन के कनेक्शन को फील कर पाएँ, समझ जाएँ, या आपको वो लाइट आपकी एक्टिवेट हो जाए। जो तिलिस्म मुझे मिला था, ठीक है, ड्रीम में, वो तिलिस्म Divine Masculine को मिल चुका है या मिलने वाला है कुछ लोगों को। अब जो पावर्स होंगी वो आपको देखने को मिलेंगी। मुझे नहीं पता कि क्या पावर्स मिली हैं, ठीक है, लेकिन पावर्स जितना मैं जानती हूँ इतनी मिली हैं कि दोनों बैलेंस में आए हैं और आपका परमानेंट हार्मनी रीयूनियन है और उससे पहले की सफाई है जो सबकी लाइफ में हो रही है, यानी कि थोड़ा से जो ट्रिगर चल रहे हैं या थोड़ी सी प्रॉब्लम चल रही है वो इसीलिए चल रही है क्योंकि आपका वो होता है ना कि बारिश आने से पहले बहुत गर्मी पैदा होती है, वो गर्मी ही होती है जो उन बादलों को बरसने पे मजबूर करती है, ठीक है। तो यही है कि आपके अंदर जो चल रहा है, आपकी फ़िलहाल की जो करंट एनर्जी थोड़ा सा चल रही है, यही एनर्जी है आपके यूनियन के लिए। तो आपकी एनर्जी को आप दोनों को साफ़ किया जा रहा है, क्लीन किया जा रहा है, क्लींजिंग की जा रही है। तो रेडी रहिए, क्लींजिंग करते रहिए और अपने आप को बैलेंस रखिए। तो या इसी के साथ चलती हूँ, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपके साथ रेजोनेट हुआ है तो लाइक कीजिएगा एंड कमेंट कीजिएगा, और आपके लिए यूज़फुल है तो प्लीज़ मुझे लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। और दो दिन के लिए मैं नहीं आ पाऊँगी, ठीक है, और उसके बाद फिर आती हूँ क्योंकि सबको पता है मेरा एग्ज़ाम है, <laughs> ठीक है, तो दो दिन नहीं आऊँगी, फिर उसके बाद आऊँगी, ठीक है। तो अपने आप को मस्ती में रखिए, जो भी मन करे कीजिए, बस अपने आप को स्ट्रेस में ले जाने से बचिए। जब भी आपका दिल करे कुछ भी करने बैठ जाओ, ठीक है। ये मत सोचो कि इस टाइम मुझे ये करना चाहिए, वो करना चाहिए। जो भी करना चाहिए सबसे पहले अपनी जिम्मेदारी लो, अपने आप को खुश रखने का ज़िम्मेदारी उठाओ, ठीक है। पहले अपने आप को सुकून दो, अपने आप को आ, वो वो खुशी दो, अंदर वाली खुशी। एक तो होती है फीकी खुशी जो इसमें सबके सामने हम लेके घूम रहे होते हैं, नहीं, वो जो अंदर से पैदा होती है उस खुशी को ढूंढो, ठीक है। वो चाहे फिर आपको किसी भी चीज़ में मिले तो वो काम करो, ठीक है। तो या इसी के साथ चलती हूँ, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।